गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम मधुरिमा पुस्तक का पाठ सत्रह कुछ काम करो पढ़ेंगे। बच्चों, हमें अगर कुछ हासिल करना है तो हमें उसे पाने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। बिना मेहनत किए हम उस चीज़ को प्राप्त नहीं कर सकते जो हमें चाहिए। अगर आपको खाना खाना है तो खाने के लिए भी हमें मेहनत की आवश्यकता होती है। बिना मेहनत किए हम खाना नहीं खा सकते। खा, सबसे पहले हम खाना प्लेट में डालेंगे, फिर हाथ से तोड़ेंगे, फिर मुँह में डालेंगे, तभी वो खाना हमारे मुँह में जाएगा, अन्यथा नहीं। बच्चों, अगर आप क्लास में फ़र्स्ट आना चाहते हो तो उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, पढ़ाई करनी पड़ेगी, तभी आप क्लास में फ़र्स्ट आ पाओगे। अगर सोचते रहोगे कि हमें फ़र्स्ट आना है और आलस करोगे, मेहनत नहीं करोगे तो क्या फ़र्स्ट आ पाओगे? नहीं बच्चों, आपको कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। तभी आप अव्वल आओगे, अन्यथा नहीं। इस कविता में कवि ने बताया है कि हम मेहनत से सब कुछ पा सकते हैं, बिना मेहनत हम कुछ प्राप्त नहीं कर पाएँगे। चलिए हम आपको एक कविता की पंक्ति के द्वारा इसको समझाते हैं। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। बच्चों, ये कविता सोहनलाल द्विवेदी जी की कवि, एक कविता की एक पंक, प्रस्तुत पंक्ति है। चींटी को अपन, आपने देखा होगा, दाना लेकर चलती है, फिर दाना गिर जाता है, दाना वह उठाती है, पुनः वो प्रयास करती है और आगे बढ़ती है, परंतु फिर से दाना गिरता है तो पुनः दाने को उठाती है। ऐसा चींटी कई बार करती है और अपने कार्य में सफलता पा जाती है। मेहनत उसकी सफल हो जाती है। अगर वो पहली बार में हार मान लेगी तो सफलता हासिल नहीं कर पाती, आलस करती तो अपनी मंजिल उसे प्राप्त नहीं होती। बच्चों, चलो अब हम कविता पढ़ते हैं। आम आम के कहने ही से कभी नहीं पा सकते आम। आम अगर पाना चाहो तो करना ही होगा कुछ काम, सिर पर चाहे लटक रहे हों। जाना हो ना कहीं भी दूर, बिना हाथ के तोड़े मुँह में कैसे आ सकते अंगूर। बड़े आलसी सपने में सोने के महल बनाते हैं, कर्मवीर कर काम जगत में सब कुछ ही पा जाते हैं। बच्चों, चलो हम इसका अर्थ आपको समझाते हैं। बच्चों, अगर आपको कुछ प्राप्त करना है तो हमें पहले उसके लिए परिश्रम करना पड़ेगा। बिना परिश्रम के हम कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकते। अगर हम सोचें कि हमें कंपटीशन में ट्रॉफी को जीतना है तो हमें उस सबसे पहले अच्छी तैयारी करनी पड़ेगी, तभी हम ट्रॉफी जीत पाएँगे। सोचने से हम कुछ हासिल नहीं कर पाएँगे। मेहनत से ही हम मनचाही वस्तु प्राप्त कर सकते हैं। अगर आम खाने हैं तो काम ज़रूरी है। बिना मेहनत या परिश्रम के आप आम नहीं पा सकते। कार्य करके ही उसे हासिल कर सकते हो।
बच्चों, ये वाला, इस वाले पैराग्राफ का अर्थ आपको समझ में आ गया होगा। अब सेकंड पैराग्राफ सिर पर चाहे लटक रहे हो, जाना हो ना कहीं भी दूर, बिना हाथ के तोड़े मुँह में कैसे आ सकते अंगूर। तो बच्चों, इसका अर्थ हम आपको बताते हैं। अगर आपको कुछ चाहिए, आप डॉक्टर या इंजीनियर बनना चाहते हैं तो मेहनत की आवश्यकता होगी। सोचने से कुछ हासिल नहीं होगा। अगर अंगूर खाने हैं तो उसे पहले आपको तोड़ना होगा गुच्छे से, तभी आप उसको खा पाएँगे, अन्यथा नहीं। फिर उसके बाद बच्चों, एक लास्ट पैराग्राफ है, वो पढ़ते हैं। बड़े आलसी सपने में सोने के महल बनाते हैं, कर्मवीर कर काम जगत में सब कुछ ही पा जाते हैं। बच्चों, आलसी व्यक्ति बिना काम किए सपने के महल बनाते हैं, अर्थात आलसी व्यक्ति बिना परिश्रम के सब कुछ हासिल करना चाहता है। वे चाहता है कि बिना पढ़े वे कक्षा में प्रथम आए, परंतु ऐसा संभव नहीं होता है। मेहनत करने से ही हमें परिश्रम का फल प्राप्त होता है। जो मेहनती व्यक्ति होता है वह मेहनत करके सभी कुछ प्राप्त कर लेता है और अपनी इच्छाओं को पूर्ण कर लेता है। बच्चों, अब आपको इस कविता का अर्थ अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये सोहनलाल द्विवेदी जी की कविता थी। बच्चों, इस पाठ से हमें संदेश मिलता है, कार्य करने से ही मन की इच्छाएँ पूरी होती हैं। अगर आप आलस करोगे तो आपकी कोई भी इच्छा पूर्ण नहीं होगी। आप काम करोगे तभी आपकी इच्छा पूर्ण होगी, जो आप चाहते हो वही पूर्ण होगा। बच्चों, आज की कक्षा के लिए बस इतना ही। Good bye students.